हराम खोर खली करते में सोते रहता है देख अपने दोस्स को तेरे साथ परता था और क्लास में हमेशा फ़ास आता था और आज पड़ लिकर बहुत बड़ा भिखारी और मेहने कहां 2跟大家 여러분들 और तु तू खली करते में सोते रहता है तुकश्य रहता है अरे पापा हमको पैसे कमाने क्या जरू होते है है मस खाते हैं, प्यते हैं, सोते हैं, लड़्ली पिञाते हैं, भाप का पैसा उढाते है और क्या चाईए आपको अब आ Simply, आफ बहूं इदर आ आ आ जा जा इहार आ जा आराम खोज, निकल जा मेरे घर से और आज के बाद मेरे घर पे पर्मेत रखना क्या कर रहा है ये आपने ये तो कहा था गर में पेर ने रखना इसलिए हाथ रख रहे है जब तक तु बड़ा आदमी नी बन जाएगा महिने का दो लाग रुपे ने कमाएगा तब तक तु हाथ और पैट दोनों ने रखना मेरे घर पे बाग जी बाग जी एक दिन में दुनिया का सब्चे अमीरादी बनके दिखाऊंगा और एक बात कान खोल के सुन लेजिए चल फोन रख लेकिन तो तूने किया है अच्छा तो एक बात और कान खोल के सुन लेजिए क्या मैं फोन रखता हूं अरी दस रुपए आज का दिन तो अच्छा है अरी बिस रुपए अरी सला अरी पचास रुपए लगता है करोड तोती बन जाएंगे अरी सो रुपए अरी पांसो यस दिवार से टकराए करोड पती बन जाएंगे अब मुझे अमिर बनने से कोई ने रोख सकता है हम तो कोड़ पती बनने वाले थे यह हम कहां आ गये अरी तारबूज यहां जरूर कुछ गरबल है करोड पती बनने के लिए लेफ्ट जाएं यस करोड पती बनने के लिए रैट जाएं करोड पती बनने के लिए डांस करो अच्छा पहले बोलने चाहिए था ना लगागवाना मुझे आपका डांस पसंद आया आप करोड़ पती नहीं डांसर बनो है मुझे डांसर नहीं बनना है मुझे करोड़ पती बनना है मेरा मुर रंजन के लिए धन्यवाद अरे यार ठका दिया साला भूख भी लग रहा है तारभूज अब भूखना बन कर हिंदी आता है मुझे अच्छा मतलब भाए भाए मतलब तुम भी यहा करोड़ पती बनने आया है अरे हाँ लेकी तुम के सपरा चला सर पे तर्भूज से मैं कपड़ा जंगल में आ गया हो गया लफड़ा ए क्या गया गया आज से ठीक दस साल पहले हम लोग भी यहा करोड़ पती बननने आया थे तो फिर बना क्यों नहीं? क्योंकि जो इस जंगल में एक बार आता है, वो आपस नहीं जा पाता. क्यों? क्योंकि रास्ता ही नहीं है. कुलोग पती तो एक बहाना है, असली मक्सद तुम सब को यहां लाचा फ़साना है. देखा! कहां देखा? सामने आगा तब तुद दिखेगा. अबे साले, मेरा कहने का मतलब है कि सुना उसने क्या कहा? हम लोगों को यहां फ़साया गया है. अब हम लोग यहां से कभी बाहर नहीं निकल सकते. ऐसे कैसे नहीं निकल सकते? ओ, देखो क्या लिखा है. हम लोग भी देख रहे हैं, वहां दस साल से कुछ लिखा है. लेकिन क्या लिखा है कुछ समझ में नहीं आता है. इसका मतलब तुम लोग तीनों अन पड़ है. कैसे? वहां लिखा है कुड़पती बनने के लिए लेफ्ट जाए. हुरी! मुआ! चलमे लासा! रुखो! क्योट पत्ती बनने के लिए खाना खाए! हाह? यह कहां लिखा है कहरे लिखा हूखा नहीं है। और जड़ुर से भूगर लगा, चलो, कंपढ़ा कहाते हैं। kept eating? कहा बातनम यहां में अनने मिलेगा। K bak, how? यह पत्ता उता है…. देखो वो खा रहा है चाय कुछ भी हो जाए हम ये पत्ता उत्ता नहीं खाएंगे तो क्या खाएगा पीज़ा और बर्गर खाएंगे अब ही ओडर करते हैं हलो मेरे लिए एक पीज़ा और बर्गर भेज़ दो हाँ सरेडिस बोली कहा भेजना है हाँ लिखो हाँ बोलिए एक घना जंगल के बीच ओ बीच चार पेड़ के नीचे तीन अंपर लोग के बगल में एक पढ़ा लिखा आदमी खड़ा है मोई भेज़ दो क्या तो समय नहीं आ रहा है फिर से बोलिए अच्छा एक काम करो तुम दुकान से पीचा और बजर लेकर बाहर निकलो ठीक है सर निकलते हैं हाँ सर निकल गया है फिर वहां से रोट पकड़ो दस कदम आगे जाके लिए फ्ट लो ठीक है सर कि फिल्ड पहुंच गया हाँ पहुंच यह अब सामने देखो एक दिवा लोगा हाँ है इसमें लिखाए दिवार से टकराओ क्रोडपति बन जाओ ठीक है यह लिजी सर अपका पिजारू बर्गर थैंक यह ब्रो तकड़ो खाना नहीं यह मज़ा गया सर पैसा पैसा वह जो बाहरें पचास का सो का पांसो का उठाए था अच्छा वापका था हाँ हमें रखे थे वहां चलो जाओ अरे सर रुकिये क्या हुआ हम इस जंगल में तु आ गए अब इस जंगल से बाहर किसे निगले मुबारखो तुम भी इस जंगल में फस चुका है क्या हां इन लोगों को तेखो दस तास यह फसा हुआ है और हम भी कुछ दर पहले ही फसे और अब तुम भी यह फस चुका है अरे क्या हुआ? साले कितना अच्छा जिन्गी था मैंने का 5,000 रुपे कमाता था अरे चिल्लार का छोड़ो अब तुम अमीर बनने वाला है क्या? बाहर दिवाल में क्या लिखा था? दिवास से टकराओ, गड़ पती बन जाओ और तुम दिवास से टकराया लेड़ जाओ रहे, यह के गर रहा है? आभाद देखो, वाँ persa क्राध पती बनने के लेड़ जाओ अब अ बहुत साले अब पती बनने के ले लेड़ नीचा आओ क्राध पती बनने के लेड़ जाओ आन पढ़ा क्लोव लेड़ जाख चलो वह देगो माई शूट के से औरी लगता उसी में पैसा होगा येस आप हम लोग पती बनने वाले हैं चलो आजा रुक जाओ कौन पीछे देखो पीछे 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 अब तू कोन है वह सुटकेस मेरा है मैं कैसे मालनू के ये सुटकेसाब का है आज से 200 साल पहले बाहर दिवार पे लिखा था दिवार से टगराओ कुरोर पती बन जाओ तो मैं सोचा मैं जब कुरोर पती बन जाओंगा तो इतना सरफ पैसा कहा रखूंगा इसलिए मैं इसे अपने साथ लाए था और यहां आगे फस गया मैं यहां पूरे 200 साल से फसा हूँ 200 साल? लेकिन 200 साल साब जिंदा कैसे है? यह जंगल बहुत खतरनाक है यहां जीना है मुश्किल और मरना है नामुम्किन मतलब? मतलब इस जंगल में जो एक बार आता है ना ठीक से जी पाता है और ना ठीक से मर पाता है तो? बस दिन राद इस जंगल में भटकता ही रहता है भाई मुझे तो बहुत डर लग रहा है मैं तो करो क्रोड़पती बनने कर सापना छोड़ो और यहां से बाहर कैसे निकले वो सोचो बस डर गया जो डर गया ओ समझो जंगल से बाहर कभी ने गया क्यों? क्योंकि रास्ता ही नहीं पता अगर क्रोड़पती बनना है और जंगल से बाहर निकलना है तो चलो मेरे साथ ओ चाचा आप बेचलिए सुठकर सुठा लो पैसे रखने काम आएगा सला ये जंगल बहुत बड़ा है यहां से बाहर कैसे निकले क्रोड़पती कैसे बने कुछ तमझ में नहीं आ रहा है इस जंगल में आपका स्वागत है अगर आपको क्रोड़पती बनना है और जंगल से बाहर निकलना है तो आपको एक गेम खेलना होगा गेम? हाँ गेम का नाम है कौन बनेगा क्रोड़पती? इंदर जंगल इसमें आपको चार सवाल पुछे जाएंगे और आपको चारों का सही सही जवाब देना होगा अगर आप ये गेम को जीते हैं तो आपको मेलेगा पूरे 10 कोड़ रुपे और साथ में जंगल से बाहर जाने का रास्ता येस! हाँ आप तयार है तयार है पूछे सवाल तो आप सबसे पहले नीचे बैठ जाओ तो चलिए गेम को अश्टार्ट करते हैं आपका पहला सवाल है पानी का सवाद कैसा होता है? पानी का सवाद पानी का सवाद अरे कोई अप्सन तो दिजे इसमें आपको अप्सन नहीं दिया जाएगा डारेक्ट जवाब देना है डारेक्ट जवाब देना है पानी का सवाद पानी का सवाद हाँ पहले पानी प्लाई यह उसके बाद बताएंगे यह लो मज़ा गया आप खाना के बारे में पूछी अच्छा मुझसे चला की अभी बाद आते हैं इसमें कुंसी बड़ी बात है मैं तो इसी खा लूंगा खा लिया अब दिखाओ मैंने क्या बोला रसगुला खा के दिखाओ खा लिया अब रसगुला दिखाओ अरे आप कैसे दिखाएं आप तो पेट में चला गया आपने पहला सवाल का गलत जवाब दिया है अब आपसे दूसरा सवाल पुछा जाता है इसमें रिंखिया के पापा ही क्यों हस रहा है रिंखिया के पापा ही क्यों हस रहा है उसे जागे पुछो ना या अपने दूसरा सवाल कभी गलत जवाब दिया है अब आपसे तिसरा सवाल पूछा जाता है इसक दी गली विची नो एंट्री यह जो इसक की गली है उसमें इं जलत जवाब दिया है अब आपसे चौथा सवाल पूछा जाता है यह दुनिया हसीनों का मेला एक का जवाब दिया है इसलिए यह गेम को पूरी तरह से हार चुके हैं लगता है वाम लोग इस जंगल से बाहर कभी ने निकल पाएंगे बस गए यार और हम लोग जंगल से बाहर भी आ गए लेकिन हम लोग क्रोडपती ने बन पाए है हाँ यार अब यह पक्काई से पैसा होगा यस अब हम लोग क्रोडपती बनने वाले चला जाओ अरी यह क्या है यह क्या लिखाए लालच बुरी बला है मेहनत करके कमाओ इसी में सबका भला है